आदाब नाजरीन, आप इस टाइम पे Growing Kashmir देख रहे हैं। आपने देखा होगा कि आए रोज़ हम इंटरव्यूज़ करते रहते हैं, जो कि कश्मीर की जितनी भी बड़ी शख्सियात हैं उनसे हम गुफ्तगू करते हैं, उनसे हम बात करते हैं और हम कोशिश करते हैं कि जो अभी कश्मीर के जो हालात हैं इस पैंडमिक को लेकर, कोविड को लेकर, तो हम अक्सर यही कोशिश करते हैं कि लोगों तक वो जो मालूमात है वो फ़राहम हो, जिससे कि जो गलत फहमियाँ हमारे इस समाज में इस टाइम पे फैली हैं लोगों में कोविड के हवाले से, कि वो उनके जहन से दूर हो जाए। इस ताल्लुक़ से आपने देखा होगा कि जो भी यहाँ पे डॉक्टर साहिबान हैं या जो भी इस चीज़ को की रिसर्च कर रहे हैं, जान पहचान रखते हैं इस कोविड बीमारी को हवाले से, तो हम उनसे गुफ्तगू इसी रीज़न से करते हैं कि आपके जो जो गलत फहमियाँ हैं अभी फैली हुई, जो हमारे समाज में गलत फहमियाँ फैली हुई है, वो दूर हो जाए और वो इस बीमारी से बच जाए। इसी हवाले से आ, मेरे साथ जो आज शख्सियत यहाँ पे मौजूद है, हालांकि ये आ, किसी तारुफ़ के मोहताज तो नहीं है, लेकिन आ, मैं आज हमने इस इन इनके साथ मुलाकात करने का एक मेन मकसद हमारा ये है कि हम आए दिन डॉक्टर्स का इंटरव्यू करते हैं सो that कि जो लोग हैं वो अवेयर रहे इस बीमारी को लेकर। लेकिन कुछ ऐसी भी बातें होती हैं जो जिनको हम आ, समाजी तौर पर देखते हैं या जिनको हम मजहबी लिहाज से देखते हैं। तो आज हमने जो कोशिश की है, आज हमारे साथ इस टाइम पे मौजूद है Mirwaiz north Kashmir जनाब Moulana Parray Hassan Afazal फिरदौसी साहब। तो हम आज कोशिश करेंगे इनसे गुफ्तगू करने की और ये जानने की कि जो इस टाइम पे सोसाइटी में कोविड को लेकर जो अफवाहें फैली हुई हैं वो किस हद तक सही हैं और दीनी एतबार। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह।
मौलाना साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे इस प्रोग्राम में।
आपका भी बहुत शुक्रिया।
आ, सर, हम जानना चाहते हैं कि कोविड को हम दीनी एतबार से कैसे देखते हैं?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात यह है कि जो कोविड नाइन्टीन दो हज़ार उन्नीस में शुरू हुआ है, ये चाइना की एक जगह है जिसे वुहान कहते हैं, वहाँ से शुरू हो गया। बैट में ये था ये जरासीम। हमें ये मालूम होना चाहिए कोई मखमसा नहीं है, बल्कि एक हकीकत है और इस हकीकत ने तकरीबन दुनिया में छत्तीस लाख लोगों से ज़्यादा जानें ली है। और आज भी अगर देखेंगे सारी दुनिया में सात अरब लोग बसते हैं। उन सात अरब लोगों में से आज के दिन भी करोड़ों लोग इस बीमारी के शिकार हैं, जो बीमार हैं इस वक्त।
और तमाम दुनिया के जितने भी हुक्मरान हैं वो इस जरासीम के सामने बेबस नज़र आते हैं, क्योंकि ये अल्लाह की एक मखलूक है।
जी बिल्कुल। हम्म।
इस मखलूक ने जब हम अल्लाह के बागी हो गए तो अल्लाह ने कहा कि आपने हमारे साथ जंग शुरू की, चलो मैं एक थोड़े से छोटे से सिपाही को भेजता हूँ अपने, मैं भी देखता हूँ कहाँ तक आप मुकाबला करेंगे। और जब तक हम देखते हैं कि सारी दुनिया में जितने भी साइंसदान हैं आज के दिन तक वो बेबस नज़र आ जाते हैं।
जी बिल्कुल।
हाँ, कोशिश हो रही है, उसकी सराहना की जानी चाहिए।
हम्म।
गवर्नमेंट भी कोशिश कर रही है अपनी तरफ से कि लोग महफूज हो जाएं, इस बीमारी के शिकार न हो जाएं, क्योंकि एक जानलेवा बीमारी है।
हम्म। जी।
तो जब देखा जाता है हम लोग जो हैं, क्योंकि मैं एक समाजी कारकुन की भी हैसियत से, क्योंकि मैं अपने आप को कोई बड़ा नहीं समझता हूँ, मैं समझता हूँ कि मैं एक छोटा खादिम हूँ इस मिल्लत का।
हम्म।
तो ग्राउंड लेवल पर जब मैं देखता हूँ कि लोग एहतियात नहीं बरतते, मेरी अपील है और दर्दमंदाना अपील है लोगों से कि वो इस हवाले से अपने आप को महफूज रखें, क्योंकि कुरान पाक में हमें हिदायत मिली है, वमन अहयाहा फ़कअन्नमा अहयन्नास जमिया, जिस किसी एक इंसान ने एक इंसान की जान बचाई,
जी बिल्कुल। जी।
वो अल्लाह फरमाते हैं कि आप समझ लीजिए कि उसने सारी इंसानियत की जान बचाई।
जी बिल्कुल।
कोविड नाइन्टीन का जो ये कोरोना जरासीम है, ये जानलेवा जरासीम है।
हम्म।
जब तक ये इंसान की बॉडी के बाहर है तो कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, मगर जब ये इंसान की बॉडी के अंदर दाखिल हो जाता है तो आग की तरफ फैल जाता है।
जी। हम्म।
और जब ये आग की तरफ फैल जाता है तो डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट हमारे सामने इस वक्त पड़ी है कि पहले जब ये पहली वेव में आया था तो ये अंदर जो ऑर्गन्स है इंसान के बॉडी के अंदर वो उसको श्रिंक करता था, मगर जो आज तीसरी लहर जो है दुनिया में चल रही है इस वक्त,
हम्म। जी। हम्म।
रिपोर्ट्स आ रही हैं कि ये श्रिंक नहीं कर रहा है, बल्कि जो अंदर इंसान के ऑर्गन्स है उन ऑर्गन्स को खा रहा है।
बिल्कुल सही कहा आपने। जी।
जब इस तरह का मामला हो तो हमें कितनी एहतियात बरतनी चाहिए।
जी।
और एहतियात की क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ऐसी कोई मिसाल है?
हम्म।
चूँकि हम रिलीजियस लिहाज से लोगों के सामने जाते रहते हैं और जितनी भी तकारीर हमें हुई है पब्लिकली, तो हमने वहाँ भी उन्हें गुजारिश की एहतियात बरतने की।
जी। तो अ, हमारी जो इस्लामिक हिस्ट्री है, तो क्या कभी इस तरह का कभी वाक़या हुआ है हमारी हिस्ट्री में जब इस तरह का जो माहौल है पैदा हो चुका है, या उस टाइम पे किस तरह की जो गाइडेंस है लोगों को कही गई थी, क्या डायरेक्शंस थी, अगर इस तरह का कोई इशू हुआ था हमारी हिस्ट्री में कभी?
सय्यदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम रिवायत फ़रमाते हैं कि मैंने अपने वालिद हज़रत सय्यदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु से सुना है कि प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया था एक बार, वइज़ा अक़लतुमूहुम मरीज़तुल जुज़ाम। जुज़ाम एक ऐसा मर्ज़ है जिस तरह ये कोरोना वायरस में जो इंसान मुब्तला है तो दूसरे के अंदर ये फैल जाता है।
जी।
पांच चीज़ों का हमें एहतियात करना चाहिए। एक, मुंह बंद रखना चाहिए, नाक बंद रखनी चाहिए। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट के मुताबिक पांच जगहों से इंसान के जिस्म में ये दाखिल हो जाता है। मुंह से भी दाखिल हो जाता है, नाक से भी दाखिल हो जाता है और आँखों से भी दाखिल हो जाता है।
जी।
और इससे बड़ी बात यह कि लोग अवेयर नहीं है।
हम्म।
जो छोटी शर्मगाह है जहाँ से हम यूरिन कर रहे हैं, उस शर्मगाह की नाली से भी ये अंदर दाखिल हो जाता है।
हम्म।
जो बड़ी पेशाब की जगह है वहाँ से भी ये दाखिल हो जाता है।
हम्म।
जब माबद से भी ये दाखिल हो जाता है जिस्म में, हमें कितनी एहतियात बरतनी चाहिए।
एहतियात करने की ज़रूरत है।
और हम मास्क लगाते हैं आजकल। मास्क में क्या है, मुंह बंद हो जाता है, नाक बंद हो जाती है। क्योंकि आपने देखा होगा, हम इसी समाज के हिस्से हैं।
जी।
इस समाज के हिस्से जब हम हैं तो हम देखते हैं कि इंसान ज़्यादा से ज़्यादा आँख की या नाक की तरफ हाथ ले जाता है या फिर मुंह की तरफ हाथ ले जाता है।
हम्म। सही।
आँख की तरफ वो ज़्यादा हाथ नहीं ले जाता। इसलिए एहतियाती तौर पर हमें मास्क पहननी चाहिए।
हम्म।
एक तो ये कि हाथ, अगर हाथ में ये कोरोना जरासीम लगा हो, कहीं ये मुंह के अंदर न जाए, कहीं ये नाक के जगह से अंदर न जाए।
जी।
और दूसरी, अगर कोविड नाइन्टीन का पेशेंट है वो मास्क लगाएगा तो उसे छींक आ जाएगी, तो ये फैलेगी नहीं, क्योंकि एयर बॉर्न भी रहती है।
जी।
ये भी मालूम होना चाहिए आपको कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट के मुताबिक ये एयर बॉर्न भी है।
हम्म।
कोई कोविड नाइन्टीन का पेशेंट यहाँ से गुजर रहा है तो उसके मुंह पे मास्क नहीं है, उसके नाक पे मास्क नहीं है, तो उसको छींक आ गई। छींक जो ही उसको आ गई तो ये पंद्रह मिनट हवा में रहती है। ये जरासीम जरासीम पंद्रह मिनट में हवा में रहती है।
ये जरासीम।
और पंद्रह मिनट के अंदर अंदर कोई भी इंसान वहाँ से गुजर जाए तो वो मास्क के बगैर हो तो सांस लेगा तो उसके अंदर दाखिल हो जाएगा।
ज़ाहिर सी बात
फिर वो सोचेगा मैंने तो किसी कोविड नाइन्टीन पेशेंट से मिला ही नहीं हूँ।
है, ये कैसे हो गया?
नहीं, आप मिले नहीं, मगर मास्क नहीं थी आपको।
जी।
इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा अकलतुमुहुम मरीज़तुल जुज़ाम। वो बीमारी भी ऐसी ही थी जो दूसरे लोगों में फैल जाती थी, लग जाती थी उन लोगों को। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हिदायत दी है, जब आपको मजबूरी हो कि ऐसे शख्स से मिलना ज़रूरी है, इससे के बगैर चारा नहीं है, तो कैसे मिलेंगे उसके साथ?
नहीं है।
फल यकुम बैनकुम व बैनहुम, तो आपको लाजिम बनता है फ़ा जो है इस पे तो हमारे उलमा कहते हैं, जो अरबी दां हैं, वो कहते हैं कि फ़ा इस बात पर दलालत करता है कि लाजमी है हम लोगों के लिए, हाँ मैंडेटरी है।
मैंडेटरी है, कंपलसरी
और मैंडेटरी जब ये है कि मेरे दरमियान जब मुझे कोविड नाइन्टीन पेशेंट से मिलना हो तो मेरे दरमियान और उसके दरमियान क्या होना चाहिए? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आपके दरमियान और उसके दरमियान क़ैद रुमहिन, फैसला होना चाहिए, डिस्टेंस होनी चाहिए, दूर जो कश्मीरी में वो कहते हैं दूर होना चाहिए।
डिस्टेंस होनी चाहिए, हम्म।
और ये लाजमी चीज़ है, डिस्टेंस मेंटेन करनी चाहिए। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी डिस्टेंस रखने के लिए कहा? क़ैद रुमहिन, आपको इतनी डिस्टेंस रखनी चाहिए उस मरीज़ और अपने दरमियान जैसा जितना बड़ा एक नेज़ा है। और हमें मालूम है सारी दुनिया में जितने भी नेज़े हैं, सबसे छोटा नेज़ा जो होता था छः फुट का होता था, दरमियान का नेज़ा जो होता था आठ फुट का होता था, सबसे बड़ा नेज़ा तो दुनिया में है वो नौ फुट का होता था।
सबसे छोटा जी।
तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फरमाया क़ैद रुमहिन, आप एक नेज़े की डिस्टेंस अपने दरमियान और उस मरीज़, उस बीमार के दरमियान रखिए।
मरीज के
आज हम ऐसा भी तर्जमा कर सकते हैं, अपने दरमियान और कोविड नाइन्टीन पेशेंट जो हो उसके दरमियान इतनी डिस्टेंस रखिए जितनी सबसे कम जो डिस्टेंस है वो छः फुट होनी चाहिए।
छः फुट होनी चाहिए,
तो सरकार भी यही कहती है आजकल।
बेशक सही है,
तो चौदह सौ साल पहले हमें यह हिदायत मिली है कि छः फुट डिस्टेंस आप रखिए। और दूसरी बात, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रोज़ सहाबा से बैयत ले रहे थे।
कम से कम। हम्म।
बैयत का मतलब है एक हाथ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नीचे होगा तो सहाबी आएगा उसके दस्ती मुबारक के ऊपर दस्ती मुबारक रखेगा और बैयत करेगा।
हाथ रखे,
मगर एक मरीज़ आया, जुज़ाम का मरीज़, जो ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चश्मान मुबारक की नज़रें उस पर जम गई तो उसे कहा दूर रहिए, आपकी बैयत ऐसे ही कबूल है हमें।
सुभान अल्लाह, सुभान
और आपने तारीख़ के हवाले से बात की, इस्लामी तारीख़ में ऐसा कोई वाक़ा है?
जी।
हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु का एक ज़माना था जिसमें सात सौ स्टेट्स पर खिलाफत कायम थी फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु की। जब सात सौ स्टेट्स पर वो खिलाफत कायम थी हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु की, तो एक स्टेट में वबाई बीमारी फैल गई।
हम्म।
ये सबसे बड़ा पॉइंट है जो मैं आपसे कहना चाहता हूँ।
जी बिल्कुल।
वबाई बीमारी फैल गई और उस वबाई बीमारी वो भी जानलेवा थी, उससे बहुत बड़े सहाबा इस दुनिया से चले गए।
हम्म। उस बीमारी की वजह से।
हाँ, उस बीमारी की वजह से बहाना बन गया वो।
जी।
अल्लाह तो चाहता था उनको अपने पास बुलाए, मगर वो बीमारी बहाना बन गया।
हम्म। बहाना बन गया, ज़रिया बन गया।
उसमें अबू उबैदा इब्न जर्राह जैसे सहाबी इस दुनिया से चले गए। और इससे बड़ी बात यह है कि यमन के गवर्नर, जिसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद यमन का गवर्नर बनाया था, वो वो मुआज़ इब्न जबल है रज़ी अल्लाह अन्हु। वो मुआज़ इब्न जबल इस बीमारी से फौत हो गए और यमन का गवर्नर इस बीमारी से बहाना बनकर इस दुनिया से चले जाते हैं।
फौत हो गए, चले गए।
जब ये सिचुएशन बन जाती है तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दुआ एक सिखाई है, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल बला।
हम्म।
ए मेरे अल्लाह, जो ये वबाई बीमारी है, वल बला वल वबा, जो ये बीमारी है और वबा की बीमारी है, इससे हमें महफूज रख।
वबा की बीमारी है, बेशक।
तो जब गवर्नर ने, यमन के गवर्नर भी इस बीमारी के बहाने से इस दुनिया से चले गए, तो एक वहाँ एक शख्स था, एक सहाबी था, उसने फारूक आज़म को ख़त लिखा कि हमारे इस इलाके में वबाई बीमारी फैल गई है, जिससे उबैदा इब्न अबू उबैदा इब्न जर्रा रज़ी अल्लाह अन्हु, मुआज़ इब्न जबल रज़ी अल्लाह अन्हु, इतने जलील कदर बड़े बड़े सहाबा इस दुनिया से चले गए हैं, हमें क्या करना चाहिए?
चले गए। जी। हम्म। जी। चलिए सहाबा। जी जी। सही।
तो फारूक आज़म ने जो ही ये ख़त पकड़ लिया तो उन्होंने अमर इब्न आस रज़ी अल्लाह अन्हु को गवर्नर बनाकर भेजा, वहाँ उस इलाके का गवर्नर बनाकर भेजा।
हम्म। जी।
ये होता है वाक़ा सोलह हिजरी में।
जी।
जब अमर इब्न आस वहाँ पहुँच गए तो लोगों में फैल गया कि अमर इब्न आस आ गए, मुआज़ इब्न जबल तो चले गए इस बीमारी की वजह से गवर्नर साहब, मगर अब अमर इब्न आस आ गए।
जी। हम्म।
तो अमर इब्न आस ने पहला काम क्या किया है, वो तारीख में सबत है वो अल्फाज। उसने फरमाया, अमर इब्न आस ने लोगों से फरमाया, तफर्रकू, एक दूसरे से अलग हो जाओ, एक दूसरे से अलग हो जाओ, यानी क्वारंटाइन हो जाओ, आइसोलेट हो जाओ।
जी। दूर हो जाओ। बिल्कुल।
वतबज्जलू वतजब्बलू वतजब्बलू, और जिनके पास रहने की कोई जगह नहीं है वो पहाड़ों पे चले जाओ, मगर वहां भी डिस्टेंस मेंटेन कीजिए, आइसोलेट अपने आप को कीजिए।
हाँ।
और तारीख गवाह है, तारीख गवाह है, आज तीन साल हो गए हैं दुनिया को इसे लड़ते लड़ते, मगर कहीं नहीं पहुंचते हम। मगर उस इलाके में सिर्फ बाईस दिन के अंदर अंदर वो वबाई बीमारी ख़त्म हो जाती है।
दो चीज़ें उन्होंने की, एक डिस्टेंस मेंटेन रखी, एक दूसरे से दूर रहे, एक दूसरे से अलग हो जाए हो गए, और दूसरे जो लोग थे उन्होंने भीड़ भाड़ नहीं की, बल्कि वो जंगलों में चले गए, दूर दूर चले गए, और 22 दिन के अंदर अंदर वो वबाई बीमारी तारीख में सबत है, वो ख़त्म हो गई।
मौलाना साहब, मैं जानना चाहूँगा कि आपने तो बिल्कुल एक कहेंगे कि मशाल राह दिखा दी लोगों को कि अगर इस तरह की अभी जो वबाई बीमारी हमारे में फैली हुई है तो इसको रोकने का भी क्या तरीका है और इससे बचने का भी क्या तरीका है। तो मुझे बताएं कि फिर आखिर वजह क्या है कि हम इस बीमारी को जो है कंट्रोल नहीं कर पाते। ख़ासकर मैं कश्मीर की बात करूँगा आपसे, तो कश्मीर के हवाले से आखिर क्या वजह है, चाहे लोग नमाज भी पढ़ते हैं, अज़कार में भी होते हैं, लेकिन ऐसी क्या वजूहात हैं जिसकी वजह से ये जो बीमारी है रुकने का नाम नहीं ले रही?
असल में इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हम एहतियात नहीं बरतते, क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से जो गाइडलाइंस आ रही हैं वो मिनुअन फॉलो होनी चाहिए। फैल रही हैं इसी वक्त कि हम फॉलो नहीं करते। देखिए, गवर्नमेंट ने कहा कि आप अंदर बैठिए। बहुत सारे लोगों को हमने देखा है कि गैर ज़रूरी बाहर निकलते हैं, कोई काम नहीं होता है, निकल जाते हैं घरों से। ऐसा नहीं होना चाहिए। और लोगों से मेरी अपील है, गवर्नमेंट की जो गाइडलाइंस हैं उनमें यह कहा गया है कि आप घरों में बैठिए तो घरों में बैठिए।
मैं मौलाना साहब आपसे जानना चाहता हूँ कि आपने सुना होगा कि हमारे समाज में इस टाइम पे सोसाइटी में बहुत सारे रूमर्स फैल चुके हैं। कुछ रूमर्स ये कहते हैं कि ये जो जो किसी पल्मोनोलॉजिस्ट ने एक स्टडी की थी जिसके हिसाब से कि जो भी ये जो ये वैक्सीन करेगा तो वो दो साल तक जिएगा। एक तो वो एक पॉइंट है जो मैं आपसे जानना चाहता हूँ। दूसरी ये बात कि जो हमारी माएँ बहनें हैं उनके जहनों में इस तरह का वहम फैल चुका है कि अगर ये वैक्सीन करेंगे तो वो जो उनकी काबिलियत है उस पर कोई असर कर देगा। सेम ऐसा ही मसला जो हमारे नौजवान लड़के हैं, यहाँ पे मर्द हजरात हैं, वो वैक्सीन करने से इसलिए गुरेज़ करते हैं कि उसमें जो उनकी कुव्वत का मामला है वो ख़राब हो जाएगा। तो ये अभी दो चार जो मेन जो अफवाहें अभी हमारे समाज में फैली हुई, इसके बारे में क्या कहेंगे आप?
ये तो एक नोबल प्राइज़ इनाम याफ्ता मोंटो गेनियर है, वो फ्रांस के रहने वाले हैं, 88 इयर्स ओल्ड हैं वो, और उसने सिर्फ नोबल प्राइज़ नहीं और दो प्राइजेस भी हासिल किए हैं। जब तक वर्ल्ड साइंटिस्टों का बयान है कि उन्होंने कहा है कि मोंटो गेनियर जो है वो दुनिया में इसीलिए मशहूर है कि वो कंट्रोवर्शियल बयान देते हैं। और जो उन्होंने ये नहीं कहा कि दो साल के बाद वो मर जाएंगे। देखिए, जब ये बीमारी नहीं थी तो लोग नहीं मरते थे, तब भी मरते थे। और जिसको अल्लाह ने, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का एक बहुत ही बेहतरीन कौल है, नहजुल बलागा वहाँ पढ़ी है मेरी छोटे मोटे इस लाइब्रेरी में अरबी में है नहजुल बलागा, उसमें हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं एक खुतबे में कि दो दिन आप मौत से मत डरिएगा।
लाइब्रेरी में।
तो सहाबा हैरान हो गए, हम तो जिएंगे,
जी।
बहुत मज़े से जिएंगे, सिर्फ दो दिन है। तो जब जुमा खुतबा ख़त्म हो गया तो एक सहाबी आ गई, ए अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली सैयदना हज़रत अली अलैहिस्सलाम, हमें ये फरमाए वो दो दिन कौन से हैं?
जी।
हज़रत अली ने फरमाया एक वो दिन है जब ये मलकुल मौत आएगा आपकी रूह कब्ज़ करने के लिए, अगर सारी दुनिया एक साइड हो जाए आपकी जान बचाने के लिए, बच पाओगे?
नहीं।
उसने कहा नहीं बच पाएंगे।
जी।
तो कहे एक तो ये दिन है जिस दिन इसको आना है कोई नहीं रोक सकती इसको।
जी।
उसने कहा दूसरा दिन कौन सा है? उसने कहा दूसरा दिन वो है जब इसको नहीं आना है, सारी दुनिया एक साइड हो जाए आपको मारने के लिए कोई नहीं मार सकता,
बेशक।
तो वैक्सीन नहीं मार सकता। ये शिर्क है।
जी।
जब हमारे जहनों में, ये बहुत बड़ी बात कह रहा हूं, मीडिया के सामने कह रहा हूं, यही शिर्क है कि हम कहेंगे कि वैक्सीन मारेगा।
जी।
मारने वाली ज़ात सिर्फ एक है, वो हज़रत अल्लाह है जिसने हमें पैदा किया है।
बेशक सही आप।
वैक्सीन से मरने वाले लोग हम नहीं हैं।
हम्म।
हाँ, वैक्सीन जो है, मैं लोगों से अपील करूंगा, माँ बहनों से अपील करूंगा, आपकी सेहत पे कोई असर नहीं पड़ेगा। और अपने नौजवान साथियों से अपील करूंगा, आपको सेक्सुअली ख़त्म नहीं किया जाएगा, बल्कि ये वैक्सीन जो है आपकी ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है। जब सर में दर्द होता है तो खाते हैं क्या, डोलो, पैरासिटामोल। जब ये कोरोना वायरस लग जाता है ना, जिसको लग गया है वो जानता है ये वायरस क्या है। अभी हमें लगा ही नहीं है, हम क्या जानेंगे इसका क्या है ये जरासीम। जो लोग इस दुनिया से इस वरा जरासीम की वजह से चले गए हैं उनसे पूछिए ज़रा, अगर कोई बचा हो। इसलिए मैंडेटरी बन जाता है कि लोगों से मैं दर्दमंदाना अपील करूंगा, आप अपने आप को वैक्सीन कीजिएगा। अल्लाह के, अल्लाह का वास्ता देकर मैं आपसे कहता हूं कि वैक्सीन कीजिए और इंसानियत की जान बचाने के लिए कीजिए, अपने घर को बचाने के लिए कीजिए, अपने आप को बचाने के लिए कीजिए, क्योंकि कुरान ने वाज़ेह अल्फाज में कहा अपने आप को हलाकत में मत डालिए।
मौलाना साहब, मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि जो इस टाइम पे कश्मीर की जो सिचुएशन है, गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन जो है अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही हैं या गाइडलाइंस वो आगे दे रही हैं, तो लोग अक्सर कहीं ना कहीं से अपना मौका निकाल ही लेते हैं, उसको कैसे हम क्रॉस ओवर करेंगे। मेरी अक्सर लोगों के साथ बात होती रहती है, कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनसे मेरी गुफ्तगू होती है तो उनका मानना है कि ये छीन कशर पे वनो है यह बल बकवास, यह बोहतान, यह यह वहम, यह गेम।
वह
अच्छा ठीक। तो उन लोगों, खासकर मैं उन लोगों के बारे में आपसे जानना चाहता हूँ कि आखिर उनके दिमाग जो है उनको कैसे समझाया जाए कि ये जो बीमारी है ये मुहलिक है, उनके जहनों में इसके असरात का जो जो नुकसान है वो उनको किस तरह से समझाया जा सकता है।
आपने बहुत बढ़िया सवाल किया है। जितने भी सवाल आपने किए हैं सबसे बढ़िया सवाल यही है। हमें प्यार से, मोहब्बत से उनका हमदर्द बनकर उनको समझाना चाहिए। देखिए, जब हम डंडा लेकर जाते हैं ना उसको समझाने के लिए, वो नहीं समझाएगा। जब हम प्यार से उसको ये लगे कि ये मेरा दोस्त है, ये मेरा हमदर्द है, ये मेरा भाई है।
हमदर्द,
देखिए देखिए एक बीमार जाता है डॉक्टर के पास, डॉक्टर का क्या काम है? डायग्नोज करना।
बेशक
डॉक्टर का क्या काम है? दवाई लिखना। फिर वो दवाई खाने वाला, खिलवाने वाला कौन है? वो उसका तीमारदार है, जिसको उर्दू में तीमारदार कहते हैं, अटेंडेंट कहते हैं।
इसके घर सही।
हमें अटेंडेंट बनना होगा, डॉक्टर नहीं। हमें तीमारदार बनना होगा। और तीमारदार बन के जब हम उसको समझाएंगे, वो हमें अपना समझकर हमारी बात समझ आएगा।
बेशक मैं आखिर में आपसे ये जानना चाहूँगा कि जो अभी प्रेजेंट गाइडलाइंस है गवर्नमेंट की कि मास्क लगाएं या दूरी मेंटेन करें, इसके साथ साथ ख़ासकर मैं दीनी एतबार से आपसे जानना चाहता हूँ कि हमारे जो मुसलमान भाई बहन माएँ हैं, क्या करना चाहिए जिससे अल्लाह का जो ये अज़ाब है हम सब सारी दुनिया पे है, तो किस तरह से इससे बचा जा सकता है?
एक तो ये बात है कि हमें इनफिरादी तौबा करना चाहिए और सारी दुनिया के जितने भी लोग हैं, सात अरब से करीब लोग हैं, हमें इज्तिमाई तौबा भी करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह हमसे नाराज़ है। और मैं इन माँ बहनों से कहूँगा, सैनिटाइज़र के बजाय, क्योंकि सैनिटाइज़र जो है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें कोई कबाहत नहीं है, शरीयत ने उसकी इजाज़त दे दी है। चूँकि वो माँ बहनें घर में होती है ज़्यादा, वो ज़्यादा पानी का इस्तेमाल करें।
जी।
सैनिटाइज़र के बगैर वो पानी का इस्तेमाल अगर करेंगे तो उनके लिए सबसे बेटर है।
जी।
और दूसरी, मास्क भी लगा के रखें। घरों में हो तो कोई ज़रूरत नहीं है, घर से बाहर जो ही निकले मास्क लगा कर निकले। तीसरी गाइडलाइंस, डिस्टेंस मेंटेन करके चले, ये मैंडेटरी है, ज़रूरी है, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमें ये सिखाया है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा हमें, हमारी मज़हब के लिहाज से हमारा इस्लाम जो है कंप्लीट वे ऑफ लाइफ है, मुकम्मल निज़ाम ज़िंदगी है। यहाँ भी हमें ये गाइडलाइंस दे रहा है कि आप डिस्टेंस मेंटेन करें, मस्जिदों में करें, कोई मसला नहीं है, इससे इस्लाम नमाज पे हमारे हमारी नमाज पे कोई असर नहीं पड़ता है। और मेरी मोदबाना गुजारिश है इन माँ बहनों से, आप भी एहतियात बरतें, क्योंकि एक माँ जो है ना सारे अयाल को, सारे घर वालों को खिलाती है।
बेशक सर,
अगर वो कोविड नाइन्टीन में मुब्तला हो गई तो समझो सारा घर मुब्तला हो गया।
बेशक।
मौलाना साहब, मैं आखिरी सवाल आपसे जानना चाहता हूँ कि जो हमारी फ़र्ज़ नमाज़ होती है उसके हवाले से जानना चाहता हूँ कि कहीं पे किसी इलाके में जो है मस्जिद छोटी होती है, क्योंकि पहले की गुंजाइश जो मस्जिद की थी मान लीजिए सौ अफराद की थी, सौ अशख़ास उसमें नमाज़ अदा कर सकते थे। अब चूँकि डिस्टेंस की बात आ गई है तो उसी मस्जिद में अब पचास लोगों की कैपेसिटी आ गई है। तो जो फ़र्ज़ नमाज़ अदा करना चाहते हैं और अंदर डिस्टेंस की वजह से मस्जिद ऑक्यूपाई है, तो क्या करना चाहिए? इसके लिए शरीयत हमें किस तरह की इजाज़त दी है, किस तरह की हदायत है इसके लिए?
देखिए, एक रोज़ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घोड़े पे कहीं जा रहे थे,
जी।
तो फिर घोड़े से नीचे भी उतरना होता है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो ही उतरने की कोशिश की तो वो नीचे गिर गए। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाए मुबारक जो हैं उन पे मोच आ गई। तो क्या करना चाहिए? फ़र्ज़ नमाज तो मस्जिद में है, वो घर में नहीं है।
जी।
मगर तारीख गवाह है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलसल एक महीना घर में नमाज पढ़ी। इससे हमें यह हिदायत मिलती है कि अगर आप इस पेंडेमिक में, कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन में, कोरोना वायरस की इस महामारी में घरों में नमाज पढ़ेंगे, फ़र्ज़ नमाज पढ़ेंगे, शरीयत इसकी बिल्कुल इजाज़त देती है।
मैं आखिर में आपसे ये जानना चाहूँगा कि क्योंकि आपका बहुत ही एक बड़ा बेल्ट आता है कश्मीर का, एक बहुत ही बड़ा दायरा है, जिसकी जितनी भी जो हमारी शरीयत के नज़र से लिहाज से जितने भी फ़ैसले होते हैं, जो भी होते हैं, वो सब आपके अंदर आते हैं। तो मैं आपसे दरख्वास्त करना चाहूँगा कि आप कश्मीर के लोगों को अपनी तरफ से क्या अपील करना चाहेंगे, ख़ासकर इस कोविड को लेकर?
मैं उन्हें ये कहना चाहता हूँ कि चूँकि आप डरे लोग लोग जो हैं डरे हुए हैं, मैं उन्हें कहता हूँ कि आप सबसे ज़्यादा अल्लाह से डरिएगा।
जी।
वो जरासीम से डरते हैं, जिस अल्लाह ने जरासीम बनाई है उस अल्लाह से नहीं डरते।
जी।
मेरी सारे लोगों से यही गुजारिश है, क्योंकि हमारा एक मुस्लिम पर्सनल बोर्ड भी चल रहा है, शरीयत बोर्ड है, जहां मुफ्ती आज़म जम्मू कश्मीर रोज़ हज़ारों केस सुनते हैं।
जी।
क्योंकि नॉर्थ कश्मीर का मेरा मेरे ऊपर ज़िम्मेदारी है, मैं भी बहुत सारे फैसला करता हूँ।
जी।
समाजी लिहाज से अल्लाह के फजल से रात एक एक बजे, दो दो बजे लोगों का सुनकर मैं सो जाता हूँ, ये भी है।
सुभान जी।
और अल्लाह का फजल एहसान है। मगर मेरी लोगों से गुजारिश है, मोअद्दबाना गुजारिश है ये कि आप जरासीम से भी डर डर जाइए, क्योंकि ये जरासीम जानलेवा है। मगर सबसे बड़ी जो दिल में खौफ होना चाहिए वो अल्लाह का होना चाहिए।
अल्लाह का होना चाहिए।
बस
आ, आपने देखा होगा कि जो ख़ास इन्होंने जो हमसे बात शेयर की वो ये है कि परहेज़ इस बीमारी से बचने का सबसे बेहतरीन इलाज है। जितना हम परहेज़ कर सकते हैं उतना हम अपने आप को इस बीमारी से बचा सकते हैं। और दीनी एतबार से हमें जहाँ पे इस बीमारी से एहतियात करना चाहिए, वहीं पे हमें अल्लाह का जो खौफ है उसको अपने दिल में बसाना चाहिए, क्योंकि जब तक हम अल्लाह से नहीं डरेंगे, उसकी इबादत सही मानों में नहीं करेंगे, तब तक हम इस अज़ाब में बिल्कुल ऐसे ही जो है इस इस अज़ाब में हम मुलव्वस रहेंगे। जब तक कि हम अल्लाह की तरफ रुजू ना करें, हम तौबा इस्तिग़फ़ार में ना आए। और ख़ासकर जो अभी प्रेजेंट हम समाजी लेवल पे देखेंगे कि जो भी गाइडलाइंस हमें गवर्नमेंट ने रखी हैं, अगर उनको हम फॉलो नहीं करते तो हम और ज़्यादा मुसीबत का शिकार हो सकते हैं। कैमरामैन फ़ाइज़ ज़रगर के साथ मैं Mir Umar, Growing Kashmir.
दिन भर की सभी खबरों के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए हमारी ऑफिशियल चैनल को और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आप हो सके हर खबर से वाकिफ़।